नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप सभी का स्वागत है NewsClick के शो डेली राउंडअप में। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य खबरों पर। जम्मू-कश्मीर के गवर्नर ने छह अन्य सरकारी कर्मचारियों को किया बर्खास्त। पिछले पांच साल में भोपाल में पांच हजार से ज्यादा गोजाती मवेशियों की मौत, विश्व हिंदू परिषद के गौशाला में ही बयासी प्रतिशत मौतें। हिमाचल में जल शक्ति विभाग के मजदूरों ने किया प्रदर्शन, कहा अगर मांगे नहीं मानी तो करेंगे आंदोलन तेज। रेशमी साड़ियां बनाने वाले हाथ कर रहे हैं ईंट पत्थरों की ढुलाई, तल रहे हैं पकौड़े, बेच रहे हैं सब्जी। और आखिर में हम बात करेंगे देश भर में 24 घंटों में कोरोना के 30,000 से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं, दो सौ बयासी मरीजों की मौत। पहली खबर केंद्र शासित प्रदेश जम्मू-कश्मीर से है। जम्मू-कश्मीर में लगातार जारी कार्रवाई के तहत बुधवार को सरकार ने छह अन्य सरकारी कर्मचारियों को बर्खास्त कर दिया। इन कर्मचारियों पर आरोप है कि यह आतंकी संगठन के साथ काम कर रहे थे। अधिकारियों ने अब तक कुल सत्रह कर्मचारियों को देश के खिलाफ काम करने के आरोप में काम से निकाल दिया है। अभी बर्खास्त किए गए छह कर्मचारियों में से दो सरकारी टीचर थे, एक फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर, दो हवलदार और एक रोड्स एंड बिल्डिंग विभाग में जूनियर असिस्टेंट है। उनकी सेवाएं भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ ग्यारह के तहत रद्द कर दी गई हैं। बाईस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को सरकारी आदेश में कहा गया था कि इनको निकालना देश के हित में होगा, जिसके बाद एक कमेटी ने उन्हें निकालने का फैसला लिया। अगली खबर मध्य प्रदेश से। भारतीय जनता पार्टी के राज्य मध्य प्रदेश से लगातार गायों और गोजाती मवेशियों की लापरवाह देखभाल की खबरें सामने आती रही हैं। हालिया आंकड़ों में पता चला है कि राजधानी भोपाल में पिछले पांच साल में कुल पाँच हज़ार पाँच सौ अठहत्तर गोजाती जानवरों की मौत हुई है, जिनमें से बयासी प्रतिशत मौतें सिर्फ एक गौशाला में हुई है। यह गौशाला हिंदूवादी गो प्रेमी संगठन विश्व हिंदू परिषद द्वारा चलाई जाती है। दो दशक पुरानी इस गौशाला का नाम जीवन दया गोरक्षण एवं संवर्धन केंद्र है, जिसे आमतौर पर VHP की गौशाला कहा जाता है। यह भोपाल विदिशा रोड पर स्थित है। यहाँ पिछले पाँच साल में कुल चार हज़ार छह सौ नौ गौ जाति जानवरों की मौत हुई है। विडंबना यह है कि एक आरटीआई याचिका के जवाब में पता चला है कि राज्य सरकार ने गौशाला को पिछले पांच साल में करीब एक करोड़ अठहत्तर लाख रुपए चारे और रखरखाव के लिए दिए हैं। आरटीआई जवाब में सामने आया है कि दो हज़ार सोलह से सत्रह में एक हज़ार छह सौ नब्बे मौतें, दो हज़ार सत्रह से अठारह में एक हज़ार तीन सौ सत्रह मौतें और दो हज़ार बीस में एक सौ नौ मौतें दर्ज की गई हैं। आईएनपीएच वर्कर्स यूनियन संबंधित सीटू के नेतृत्व में हिमाचल प्रदेश के जल शक्ति विभाग के प्रमुख अभियंता कार्यालय टूटी कंडी शिमला पर मजदूरों ने मंगलवार इक्कीस सितंबर को जोरदार प्रदर्शन किया। इस प्रदर्शन में जल शक्ति विभाग, sewerage treatment plant, Gumma water supply व शिमला जल प्रबंधन निगम के आउटसोर्स कर्मियों ने भाग लिया।
यूनियन ने प्रदेश सरकार को चेताया है कि अगर आउटसोर्स कर्मियों को नियमित न किया गया, उनके लिए नीति न बनाई गई, न्यूनतम वेतन सुनिश्चित न किया तथा उनसे आठ घंटे से ज्यादा कार्य लेना बंद न किया गया तो आंदोलन और भी तेज होगा। प्रदर्शन के दौरान यूनियन का एक प्रतिनिधि मंडल सीटू प्रदेशाध्यक्ष विजेंद्र मेहरा की अध्यक्षता में मुख्य अभियंता से मिला व उन्हें बारह सूत्रीय मांग पत्र सौंपा। मुख्य अभियंता ने इन मांगों को तुरंत समाधान करने का आश्वासन दिया है। मजदूर नेताओं ने कहा है कि जलशक्ति विभाग में श्रम कानूनों की धज्जियां उड़ रही हैं। मजदूरों को चार महीने बाद आधा अधूरा वेतन दिया जा रहा है, इसलिए मजदूरों को हर महीने सात तारीख से पहले वेतन दिया जाए। मजदूरों से आठ से बारह घंटे कार्य लिया जा रहा है, जो कि बेहद कम वेतन दिया जा रहा है। उन्हें हिमाचल प्रदेश सरकार के शेड्यूल ऑफ एम्प्लॉयमेंट अनुसार घोषित मासिक वेतन दिया जाना चाहिए। Vanaras की पहचान बनारसी साड़ी से है। इसी बनारसी साड़ी को तैयार करने वाले बुनकर आज खुद की बदहाली पर रो रहे हैं। हालात ये हैं कि पहले नोटबंदी, बाद में जीएसटी और अब लॉकडाउन की मार के बाद बिजली के तारों ने बुनकरों को जोर का झटका दिया है। Vanaras के हजारों बुनकरों ने हालात को देखते हुए अपना पुश्तैनी धंधा छोड़ दिया है। किसी ने सब्जी तो किसी ने टॉफी बिस्किट बेचना शुरू कर दिया। एक दौर वह भी था जब Vanaras की गलियों में हुनरमंद बुनकरों के हथकरघों की आवाज गूंजा करती थी, लेकिन वक्त के साथ हथकरघों की आवाज पहले पावरलूम के शोर में दबी और बाद में पावरलूम की सांसें भी उखड़ती चली गई। आज हालात यह है कि करीब एक लाख की आबादी वाले सरैया इलाके में जुनैद अहमद सरीखे गिनने चुने हथकरघा बुनकर ही बचे हैं, जो अभी भी हाथों से साड़ियां बुनते हैं। बुनकर कहते हैं कि मोदी सरकार की दोषपूर्ण नीतियों से धंधा सिसकने लगा था। कोरोना संकट के बीच बिजली बिलों की मार ने कराते बनारसी साड़ी उद्योग पर छाए आफत के बादलों ने बुनकरों को बेरोजगार और तबाह कर दिया। हुनरमंद हाथों में अब कटघरे का हत्था नहीं है, किसी के हाथ में रिक्शा है, फावड़ा है या भीख का कटोरा है। विजय विनीत की यह पूरी ग्राउंड रिपोर्ट आप हमारे हिंदी वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार 23 सितंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में कोरोना के 30,000 से भी ज्यादा नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से 24 घंटों में दो सौ बयासी मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित करीब बत्तीस हजार मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में तीन सौ उनचास मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर करीब तीन करोड़ पैंतीस लाख हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख छियालीस हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित करीब संतानवे फीसदी मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर लगभग तीन लाख एक हजार हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक तिरासी करोड़ से ज्यादा डोज दी जा चुकी है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।